नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार माघ माह के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली ekadashi को shattila ekadashi के नाम से जाना जाता है। इस दिन श्री हरि भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने का विधान है। shattila ekadashi के व्रत में तिल का उपयोग बेहद महत्वपूर्ण माना गया है। इस दिन खाने वाले तिल का उपयोग छह प्रकार से करने का विधान है। साथ ही मान्यता है कि इस दिन तिल का दान करने से सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूरी होती है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2024 में shattila ekadashi कब है, 5 या 6 फरवरी को ekadashi की तिथि क्या रहेगी, व्रत की विधि क्या है और पारण का समय क्या रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी ekadashi व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ekadashi के दिन व्रती को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करे, घर के मंदिर की साफ सफाई करे, गंगा जल का छिड़काव करके करे। उसके पश्चात व्रत का संकल्प ले, लकड़ी की एक साफ चौकी पर पीले रंग का वस्त्र बिछाकर उस पर भगवान श्री हरि विष्णु की मूर्ति की स्थापना करे। भगवान विष्णु को पीले चंदन, हल्दी, कुमकुम से तिलक करे। दीपक जलाएं, भगवान विष्णु की पूजा करें। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें, साथ ही विष्णु चालीसा का भी पाठ करें। shattila ekadashi व्रत की कथा को पढ़े या सुने, भगवान विष्णु को भोग लगाएं, भगवान विष्णु की आरती करें। द्वादशी तिथि पर शुभ मुहूर्त में व्रत का पारण करें। साल 2024 में shattila ekadashi 6 February 2024 दिन मंगलवार को है। पारण का समय रहेगा 7 फरवरी 2024 दिन बुधवार को सुबह सात बजकर छह मिनट से नौ बजकर अठारह मिनट तक। ekadashi तिथि का आरंभ होगा 5 फरवरी की शाम पाँच बजकर चौबीस मिनट पर और समाप्ति होगी 6 फरवरी की शाम चार बजकर सात मिनट पर। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।